तो जैसा कि हमारा दिल्ली पुलिस का पीवाइक्यू का सुरूशन चल रहा है उसके अंतरगर दोस्तों आपका ये नेक्स्ट वीडियो है जिसमें हम लोग देखेंगे तो आपके एक्स्टा फेक्स को भी देखेंगे जो कि आपके अगामी एक्जाम के लिए जो आपका 14 नमूंबर तक आपके सारे जो पीवाइक्यू है उसको आप लोग चैनल को भी सब्सक्राब कर लिएगा पीडियो टेलिग्राम पर मिलेगा लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है तो आप लग जाकर वहाँ से जोइन हो येगा तो देखें पहले जो प्रश आपका पूछा गया है कि निमलिकित में से किस राजवन्स ने इलोडा के इलोडा में किलास मंदिर की निर्मान में सह परदान किया यह मराश के औरंगाबा जिले की इलोडा के गुफाओं में इसके लाव 1935 में इलोडा को द्वारा विस्वदोर अस्तल का दर्जा भी है जो कि परदान किया है इस बात को भी आप क्या किजिएगा याद किजिएगा ठीक है देखें नेक्स कोंशन आपका है वो है कि कल्कत्ता जो की आप कल्कत्ता हो गया है ठाठारसों में ऋप्सिंन हमें स्टापना है तो कलकत्ता में जो आपका Fort Williams College है उसका स्थापना किस ने किया था यह दोस्त आपसे पूछा गया है तो इसके स्थापना की बात करेंगे तो इसका जो स्थापना है और दोस्त आपका किस के द्वारा किया गया है तो तो दोस्त आपका किया गया है आपका option number three यानि कि Richard Willisley की द्वारा आपका कॉलकत्ता में फोर्ट विलियम कुलेस का स्थापना 1800 में क्या गया है इसको भी याद देखेगा इसका उदेश आपका भारत में परशासनेतु विडिस्त अधिकारियों को प्रस्किशित करना था नेक्स आपका है वह है कि भारत में जनगना द्वरा अनुपालित प्रनालियों के अनुशार लिंग अनुपात को जनसंख्या परती डैस पुरुषों में महिलाओं की जनसंख्या के रूप में परिवासित किया जाता है तो इसका राइट एंसर दोस्तों आपका एक हजार है ह हमने यह आपको एक वर नहीं हजार बताया है कि जो आपका लिंगान उपात होता है वह दोस्तों आपका कैसे निकाला जाता है तो मान लिजे आपके राज में आपके या सहर में एक हजार पुरुष पर आपकी महिलाओं की संख्या कितनी है तो सबसे जाज जो लिंगान तो सबसे कम निगान उपात आपका कहा है तो सबसे कम निगान उपात वो दोस्तों आपका कहां कहो जाएगा ते ये रियाना का है इसको भी आप या देखियेगा ठीके 3 गारत में जनगन्ना के दोड़ा अनुपालित प्रनालियों के नुशार लेंगा अनुपाद जन संक्या में परती एक हजार पुरुष पर महिलाओं की संक्या के रूप में परिवासित किया जाता है। गर्व इंटरेंस समंदी थे जिने वर्ष दोड़ा बीस में दोड़ा पुरुषकार ने मिस्टरी में जो कि आपका दिया गया था। पुरुषकार से समानित आपके सुनीता नरायन को निमलिकित में से किस छेत्र में उनके दुवारा किये गये कारों के लिए जाना जाता है। यह दोड़ा पाच मेंने प्रदमश्री मिला है। यह दोस्तों आपके विज्ञान और प्रयावरेंस से का समंद्ध है। प्रदमश्री पुषकार से समानित सुनीता नरायन को विज्ञान प्रयावरेंस में उनके दुवारा किये कारों के लिए जाना जाता है। यह दोस्ता आपका दोजा 24 इसका आपका राइट एंसा था। केंद्रिय वित मंत्री के दुआरा बज़ेट 2020 से के इसके नुसार वस दोजा 24 तग जन औस जी केंद्रिय विज्ञान का सभी जीलों में विस्तार है जो कि आपका कर दे जाएगा। इसके लावा जो केंद्रि इसको भी आप याद रखेगा। अपका कौन सा मंदिर दश兩्वतार मंदिर की बात करेंगे जो देवगर का देवगर कहां पर है तो एका कानपुर्ण Ishлаг भल एक आपका मंदिर है वितर गाउं मंदिर जो कि आपके एक्जाम में आपका जब एक्जाम आपकी हाली में MTS का हुआ था उसमें पूछा गया था कि भितरगाओं मंदीर आपका कहा इसे थे ठीके तो जो आपके प्राचीन विद्वान थे पानिनी उनको दूसर आपका संस्कीत व्याकरन के छेत में जाने राता है तो राइट एंसर आपका संस्कीत व्याकरन हो जाएगा उनके द्वारा एक पुस्तक भी लिखा गया है तो इसका राइट एंस आपका option number एक हो जाएगा कटला, कटला समुद्री मतज से पर जाती नहीं है, यह आपका सुक्छ जल शोतों नदियों तलाबों में पाई जाने वली मचली है, जबकि आपका साधिना, हिलसा, मैकरेल, समुद्री मतज से आने की मैरिन फिर्स पर जाती है अगला है कि वन अरेंज मैरिज मर्डर नामक पुस्तक के लिखक या लिखका कोन है, तो वन अरेंज मैरिज मर्डर नामक पुस्तक है, और दोस्तों आपका चेतन भगत जी के दुवारा लिखा गया है, तो वन अरेंज मैरिज मर्डर नामक पुस्तक के लिखक आपके चेतन भगत जी हैं चेतन भगत की अन्य प्रशित रचनाय की बात करेंगे पुस्तक में तो one night at the call center, one Indian girl, half girlfriend, the three mistakes of my life या आपके चेतन भगत जी के दिवारा ही लिखे गई पुस्तक का नाम है नेक्स्ट आपका है कि निमलिक्षित में से कौन सा एक सधारन अस्थाई उत्तक है तो अस्थाई उत्तक की बात करेंगे तो आपका मुरुत्तक क्याने की पेरन काईमा एक आपका क्या है तो सधारन अस्थाई उत्तक है मुरुतक की बात करेंगे तो पेरन काईमा जिसें के नाम से जाने राता है यह आपका सत्धारन अस्थायु तक हे यह आपका जीवित को शिकाई है जो कि पतली विति युक्त गोलाकार अठावा अंडाकार होती है इसका मुखकार क्या है तो इसका मुखकार आपका जल तता खात परदातों को संचित करना इसका मुखकार है साथ में पौधे को सहरा परदान करना इसका मुखकार है इसके लावा जो पेरेन काइमा है जायलम है वही निकाए है चाली निकाए है ये से भी दोस्तों आपका पादब कोश्का में पाये जाता है इसको भी आपया दखेगा जो जायलम होता है वो दोस्तों आपका क्या करता है पाओधे में आपका जो जल का परिभन करता है वो जायलम के दुआरा किया जाता है इसको भी आपया दखेगा अगला है कि जुलाई payment bank होगा या आपका दोज़ा भी इसका question था आपके लिए important नहीं है तो हम लोग आगे बरते हैं next आपका है निम्लिकित में से की से दर्सन की सांक परनाली की स्थापना का स्रे दिया जाता है तो दर्सन का जो सांक परनाली है उसका जो अस्थापना का स्रे है वो आपके कपील को दिया जाता है तो राइट एंसर आपका कपील हो जाएगा सांक दर्सन जिसका साबदीकर्थ संख्या या अथवा अंक होता है यह आपका सद्य दर्सन में सबसे प्राचिन है इसका उलेक परतेक्ष तोर पर भगोद गीता में भी है और अब परतेक्ष रूप से उपनिस्तव दूम में भी है इसका परवर्तक कपील मुनित है सांक दर्सन की बात करेंगे तो यह आपका जैन धर्म से समन्धित है नेक्स आपका है कि जुलाई 2020 में निमलिकित में से किसे अंतराष्टी रेलवे संग के सरक्षा मंच उनियन के अधुपादेक्ष के रूप में नामित किया गया है तो यह नामित अरुन कुमार को दिया गया था यह भी कुर्षन आपके लिए इंपॉर्टेट नहीं है निमलिकित में से किस स्थान परिसित है तो हमने आपको अभी बताया कि जो भीतरगाव मंदिर है आपका उत्तर प्रदेश के कानपूर सर में इसित है जो कि गुप्त कालिन मंदिर यानिक गुप्त स्वमराज के सासकों के दुआरा बनाया गया है ठेके इस मंदिर को सबसे पारमपरिक दसावतार नामक नाम की रंगमंच यानि की ठेटर से लिए जिमलिकित में से किस छेतर से समन्दित है तो जो आपका पारमपरिक जो दसावतार नामक जो रंगमंच है यानि की ठेटर है वो दूसरा आपका कोकन छेतर से समन्दित है कोकन छेतर में आपका परसीद तो आपका मनी का बत्रा है वो आपके टेवल टेनिस के परमुक खिलारी है इसको भी याद दखिएगा जो राजीव गांदी प्रुषकार है वो दोस्तो आपका 1921 या 1921 में आपका ये क्या किया गया था शुरू किया गया था जिसके जो पहले पराप्ट करता है वो दोस्तो आपके विश्रुनात आनंध है इसको भी याद देखिएगा जो 20 आनंध है हो दॉस्तो आपके 57 के खिलारी हैं तेके इसके लावा जो राजीत गंदी खियरतन प्रुषकार है एच्छे में आपका मनी का बत्रा को समानित किया घ्या है जो बी को आपका समानित किया गया है जो भी आपके टेवल टीनिस के ही खिलारित हैं, इसके रावा जो राजय गांधी खेरतन पिरुषकार हैं, उसका नाम बदलकर आपका major ध्यांचन्द खेरतन पृषकार हैं, जोकी आपका कर दिया गया है, major ध्यांचन्द के बाद करेंगे ति आपके होकी के बहुत ही खिलारित हैं ठेके इसको बिया देखेगा इनके जर्म दिवस के उपलक्ष में हम लोग राष्टे खेल दिवस्य मनाते हैं कब मनाते हैं तो 29 अगस्त को मनाते हैं नेक्स आपका है कि भूमी के उपरी भाग में गहराई बरने के सासा तापान में क्रमिक विर्धी की डर लगबग डेस परती किलोमेटर होती है तो इसका राइटेंस आपका 30 डिगरी सेलसेस होता है भूमी के उपर उपरी भाग में गहराई बरने के सासा तापान में क्रमिक दर की विर्धी एक नीचित गराई तक लगवग आपका 30 डिगरी परती किलोमेटर होता है। केंदर राज समंदों से समंदित मुद्दों पर विचार के बाद भारत की दाजनिती अर्थ विवस्ता में परिवर्तन को ध्यान में रखते हुए। इतिये समंदों और आर्थिक और समाजिक नियोजन, पंचायती राज संस्थानों, अंतर राज्ये नदी जल सहीत संसादनों का सहाजा करना, इद्यादी सामिल करके सभी छेतरों में अधिकारों और जिमिंदारियों के समंद में नियाले के द्वारा की गई विविन पूरे तुम और जो आयोग है, यह बी आपका किस समंदी थी, समंदी आपका क्या है, अगला है किन मलीकित में से किस ध्रिययम के द्वारा, भारत में जी स्टी यानि परिश्यद के सथापना किया गया था, तो जो जी स्टी हे वो भारत में, आपका 101 मा समिधान संस्तुन 126 एक्ट के तहट आपका स्थापित किया गया है कब किया गया था जेस्टी तो 1 जुलाए 207 को आपका जेस्टी है जो कि पूरे भारत में लागू हुआ है इस बात को भी या देखेगा जेस्टी परिस्ट के देख्सता की बात करेंगे तो वित मंदरी के दुआरा क्या जाता है अगला है कि वी या डिस्पलेश नामक जो पुस्तक है उसके लेखक और लेखिका कोन है तो वी या डिस्पलेश जो नामक पुस्तक है की दो लोगों को दिया यह था एक आपके कलास सत्यारती जीत हैं एक आपके मलाला इसुजाई जीत हैं ठेके उनी के दुआर आपका वी यार डिस्प्लेस्ट नामक पुस्तक लिखा गया है अगला है कि केंद्रिये स्तांकिकी संगठन CSO मासिक अधार पर और दोगिक उत्पा केंद्रिये स्तांकिक संगठन अब जो NSO है कि द्वारा मासिक अधार पर और दोगिक उत्पादन सुषकांग IIP के गरना के लिए दोज़े 11-12 को अधार वर्षानिकी बेस येर की रूप में लिया जाता है अगला है चोल परशासन के संदर में वेटी सब्द का अर्थ क्या चोल परशासन भूराजस्प को कदमाई कहा जाता था ठेक shaped अगला है कि भारतिय जब бывает और वी आई की मोद्रिक नीथी समिति यानिकि मैं कि कुल कितने सदश होते हैं तो मौद्रिक कमेटी में आपका टोटल 600 सदस होते हैं, भारति reière gene bank की मोदिक नितिश्व शमिति में अधिख्ष सहीता आपका कितने सदस्थ, तो 6 सदस होते हैं चिकर फार्ञे के गवर्णर इसके पदेन अधिक घुते हैं अधिकर के अतरिक्त अन्ग मेंसे तिन सदस्थ जो है आपका किंद्र सरकार के दोवारा निक्त की जाते हैं वरतमार में RBI के गवर्णर के बात करेंगे तो वरतमार में RBI के गवर्णर को ने है सक्ति कांत दास है जो कि आपकी RBI की केमे नमबर के गवर्णर है तो 25 में नमबर के गवर्णर है इन्हें अभी 2023 में दोस्तों आपका Governor of the Year Award से भी समानित किया गया है Governor of the Year Award से जो कि आपका SSC CPU में पूछा गया प्रस्ट है इसको भी यह देखेगा जो Governor of the Year Award है तो दोस्तों आपका इनसे पले आपके रगु राम राजन को भी दिया गया था 2015 में भारत के मातर दो ही लोग ऐसे हैं जिने Governor of the Year Award से समानित किया जा चुका है तो सक्तिकांत को दिया गया था आपके गिजाम में पक्का यह प्रस्ट आपको देखने को मिलेगा किसी ना किसी सिप्ट में आप लिक कर ले लिजिए नेक्स आपका है किसी कोशिका के आत्मघाती से ले यानि कि सुसाइडल बेग के नाम से जान जाता है तो जो आपका कोशिका का आत्मघाती ठेला है यानि कि सुसाइडल बेग है तो दोस्वा आपका लाइसोस्वाम को कहा जाता है Lysosome को कुछिका का आत्मगाती थेले के नाम से जाना जाता है जब कुछिकाई मिर्त या छतिगरस्ट हो जाती है तो Lysosome फड़ जाता है और अपनी ही enzyme का पाचन है जो की कर लेता है इस कानल Lysosome को साइजल बेक के नाम जाना जाता है यह दूसरा आपका फड़ जाता है इसका नहीं से atom bomb के नाम से भी आपका जाना जाता है इसके लाव़ माइटो कॉंडिया की बात करेंगे तो माइटो जो कॉंडिया होता है यहाँ पर कुछिका आपका सोसन करती है इस ठोसन करके दोसर आपका उर्जय का निमान करती है आपका ATP की रूप में करती है तेके इसलिए दुसर आपका इसे उर्जय का Powerhouse कहा जाता है Energy का Powerhouse किसे कहा जाता है Mito-Condia को कहा जाता है इसके लवाद दुसर आपके क्या याद पहना है जो गोलजी का जो सrprotशना होता है यह दोसर आपका एपि थरमल जो आपका होता है उसी का दोसर आपका यह भाग होता है गोलजी का सrnostर आपका है वह है कि आरतिक स्रवेचन 2020 के नुशार तोज़ा 15-2 के बाद और पांच4 वेक्ति वाला एक प्रिवार जो परती दिन दो साका थालियों का पोजन करता है उस घर में परतिवस उस्तन लगवग रुपे की कमाई हुई है तो 10,887 रुपे ये भी आपका करन्ड का कोर्शन था इसको भी आम लोग नहीं छेरेंगे अगला है क्लोस टू दबोन नामक पुस्तक के लिखका कोन है तक क्लोस टू दबोन नामक ज था तो सिकंदर का जब मिर्ती हुआ इसके लावाद चंद्गुप्त के द्वारा प्राजित हुए सिकंदर के जो सेनापती का नाम था वह आपका सिलुकस निकेटर था तो राइट एंसर आपका सिलुकस निकेटर इसका राइट एंसर होगा सिलुकस निकेटर की बात दरवार में आया था वो रजदुत का क्या नाम था तो नाम मुझे अभी रिकॉल नहीं हो पा रहा है इसके लिए हम छमा चाहते हैं ठीक है तो बस याद दिखिएगा आप सर्सकर लिजेगा कि से लुकस निकेटर का कौन सा रजदुत था जो की चंद गुत मोर के दरवार में आया था ठीक है चलिए नेक्स आपका है वो है कि 31 सगर 220 तक प्राफ जनकारी के एनुशार निमली किर्केटरों में से कौन टेस्ट मैच में तीसरा स्रवादिक बिकेट लेने वाला गेंदवाज है इसका नाम आपका अनिल कुमले है इसको भी आप याद दखिएगा एक कई सगर 220 तक प्राफ जनकारी के एनुशार अनिल कुमले टेस्ट मैच में तीसरे स्रवादि विकेट लेने वाले गेंदवाज है नेकिन हम dex सबसे अभी नहीं ठीक है अगला है कि असम की परंपरिक संस्कृति के स्टमन में भावना भावना क्या है तो भावना दुस्तों आपका एक आपका रंग मंच का रूप है तराइट इन से आपका रंग मंच हो जाएगा असम की परंपरिक संस्कृति के स्टमन में भावना आपका एक रंग मंच का करेगा तो सरकार आपका राष्टिय तक्निकी वर्ष्रमिशन का स्थापना है जो की करेगा ठीक है अपने किंद्रिय वज़े दुराबी से के इसमें भासर में किंद्रिय वित्मंद्री ने घुशना की है कि सरकार राष्टिय तक्निकी वर्ष्रमिशन का स्थापना है जो की क जनपत प्राचिन भारत में राजवम परशासिक कायों को कहते थे, वो गंतंत्र राज़तंत के रूप में साजित था, बहुत धर्म का एक गरंत है आपका अंगुतर निकाय, उसमें ही कहा गया है कि जो महाजनपत की संक्या था, उसमें आपका स्रोला था, इसके लाव जो सब आपका मगत था, जो बाद में चल कर पूरे जनपतों पर पूरे आपके जो 15 जनपत थे, मगत को मिला कर उस पर आपका राज किया था, नेक्स आपका है कि दूसरे सताबदी इसापुर्व किस दोरान हेलियो डोरस निमलिकित में से किस के दरवार में राजवत की रूप में आया था, तो जो हेलियो डोरस था, हेलियो डोरस उदूसर आपका भाग परद के दरवार में आया था, तो भाग परद इसका राइट एंसर होगा, दूसरे सताबदी इसापुर्व कि दोरान हेलियो डोरस भाग परद के दरवार में रदूत की रूप में आया था, हेलियो परतिवा दिवी सिंह पार्टिल कभी भी लोकस्वा के सव़ापती नहीं रहे हैं। व। भारत की पर्थम महिला राश्पती थी इसको भी है दख्येगा। इसके अलावा लोकस्वा के पर्थम अध्यक्ष की बात करेंगे। औम धिरला उसके आपके इसकां है। नेक्स आपका है कि निमलिकित में से कौन से जील एक घड़े से बनी है जिसका निर्मान आपका उलका पिंड के गिरने से हुआ है तो इसका राइट एंसर आपका लोनार जील आपका राइट एंसर हो जाएगा लोनार जील जो कि दोस्तों आपका महरास्ट में सी थे इसका जो भाग 11 आपका श्रंग एमराजों की विश्य समयंदों का परधान करता है ये तीन प्रकार से वनी थे आपका विधाई प्रशासनिक और आपका वित्ये नेक्स आपका है उर्जा के एकादर्स पिडामिड में यदि हरे पौधे के द्वारा 500 जूल और सोड उर्जा गरन की जाती है तो केवल पौधे द्वारा आउसोसित करके रखी जाएगी बाकी परियावरन में लुप्त हो जाएगा तो 5 जूल इसका आपका राइट एंसर होगा उर्जा के एकादर्स पिडामिड में यदि हरे पौधे द्वारा 500 जूल और सोड गरन की जाती है तो केवल पौधे द्वारा आउसोसित करके रखी जाएगी बाकी परियावरन में आपका लुप्त हो जाएगा नेक्स आपका है कि केंद्रिय बज़े 2020 के इसके नुशार निम्रिकित में से कौन से बिमारी 2025 तक भारष से उनमुलित हो जाएगा तो 2025 तक जो आपका चैरोग है जिसे कि हम लोग टीवी के नाम से जानते हैं वो दोस्तों आपका क्या होगा आपका मतलब उनमुलित हो जाएगा 2025 के नुशार केंद्रिय बज़े 2020 के इसके नुशार नेक्स आपका है लेक्टोमीटर की कारपनाली निम्रिकित में से किस पर दो जो आपका इसा होगा लेक्तोमीटर का उपयोग की बात करेंगे तो लेक्टोमीटर का जो अपयोग है हम लोग दोद की स्युत्तम अपने के लिए करते हैं तो इसको भी आप लोग याद रखेगा नेक्स्ट आपका है कि निमलिकित में से कौन सा जील है जो कि स्री हरीकोटा दीप द्वारा बंगाल की खारी से अलग होता है तो राइट एंसर आपका पुलिकट जील होगा पुलिकट जील स्री हरीकोटा दीप द्वारा बंगाल की खारी से अलग होता है ये जील आंतपरदे और तमिलाडू की स्रीमा पर इस्तित है नेक्स्ट आपका है कि 14 सेप्तमबर 2020 में निमलिखित में से किसे राजसवा के उपसवावती की रुप में निर्माचित किया गया है ति दोस्ता आपके हरीवंस नरायन सिंग को किया गया है हरीवंस नरायन सिंग अभी और तमार में भ दखेगा वो कौन से दल से समन्दित है जनता दल उनाइटेट सेंद का समन्ध है इसके लावा राजसवा के उप सवापती तो आपके हरिवन से नरायन सिंग है लेकिन राजसवा के जो सवापती है वो कौन है तो जो राजसवा का सवापती होता है वो दोस्त आपका उप इसको भी आख़ेगा या आपके राजस्थान रोयल्स के तरब से आपके ये खिलते हैं अगला है नर्सिंग वर्मन परत्म जिने मावल के नाम से जाना जाता था डैस राजबंस के सासक्त है तो नर्सिंग जो पर्थम है जिने मामल के नाम से जाना जाता वो तो तो आपके पल्लव राजबंस के सासक्त है पल्लव इसका राइट एंसर होगा उनके सासनकाल के दोरान परसीद जो पंचरत मंदिर का निर्मान हुआ है ये भी आपका इनुर्शको का विश्व दोर रस्थल है आपका पंच रतमन्दे अगला है पादप के निमलिकित भागों में कौन सा भाग आपका धनात्मक गुर्तवा वरतन दर्शाता है तो इसका राइटेंस आपका जर हो जाएगा पातवों में जर धनात्मक गुर्वा तरतन दर्शाता है पातवों में जर का मुख कार खाद बढ़नारन और सहारों को परदान करना होता है वो अवसोशन अंग और वाताप अंग का विकार्श करता है अगला है निमनिकित में से कौन सा पद भारत में सम्मिधानिक पद नहीं है तो आप से सम्मिधानिक पद पुछा गया था तो यह आपके सोली सेल्टर जो जनरल का जो पद है वो दूसरा आपके भारत में सम्मिधानिक नहीं है तेके Solicitor General भारत के अधिन, महानेवादी के अधिन है, यह दुसरा का सरवोच, सरवोच कानून अधिकारी होता है, यह आपके समिधानिक पद नहीं है, इनकी नुक्ति आपका राशपती के दुवारा ही किया जाता है, वरतमार में तुसार जो कपूर है, भारत के Solicitor General है, इस आपके कोन है, वरतमार में आपके महानेवादी है, जिसका उलेक आपके Article 76 में किया गया है, जिसकी नुक्ति आपका राशपती के दुवारा ही किया जाता है, अगला है कि भारत की जनगन्ना में निमनिकित में से किश वर्ष में, पुर्वरती जनगन्ना की तुल्ला में, भारत की लिंगानपार्थ में विर्दी दर्श किया गया है तो 1981 में इसका राइटेंसर होगा भारत की जनगना में वर्ष 1981 में वर्ष 1971 की तुल्ला में लिंगानपार्थ में विर्दी दर्श किया गया है वर्ष 1970 में यह आपका 930 था जबकि 1981 में आपका 934 हो गया है वर्ष जब 21-22 के दोरान भारत की वास्टविक GDP में डेर्स विर्दी का नुमान लगाया है तो राइट एंसर आपका 8.5% इसका राइट एंसर होगा 20 का कोस्टन था छेर चाज नहीं करेंगे अगला है कि बेकिंग सोड़ा का जो गोल है जो मिलिकित में से किस सुचक के साथ हरा देता है तो दोस्टा आपका चिन्नी गुलावी इसका राइट एंसर हो जाएगा बेकिंग सोड़ा का गोल चिन्नी गुलावी यानि की चाइना रोज के साथ हरा रंग देता है लेटमस पेपर अम लोडचार का एक प्रकृति सुचक है यह लाइकिन से प्राप्त होता है इ यह गोशना आपके आयुशमान खुराना जी को किया था तो इस करायाट एंसर आपका आयुशमान खुराना होगा सेप्टमब दोज़र पाइस में इन्यूशेफ इंडिया ने बच्चों के खिलाप होने वाली हिंसा को समाप्त करने के अपने कारों के लिए आयुशमान चैनल पर आप नहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए इसी परकार से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जब तक के लिए जैहीन जैभारत वंदेमात रम